नमश्कार दोस्तों मैं हूँ जेतेंद्र ठवर मलानी ओफ टोनी आप देख रहें न्यूस टीवी कल यानि की मंडे अक्षेश शिंदे जो रेपिस्ट एलिज जिसके उपर ये एज़ाम लगाया था कि दो छोटी-छोटी बच्चियों का उसने सेक्श्वल असॉल किया है ऐसे एज़ाम लगा हुआ उसके उपर बदलापुर के स्कूल की में बात कर रहा हूँ कल उसका एंकाउंटर में अब एंकाउंटर कैसे हुआ क्यूं हुआ मैं दीरे दीरे आपको सब बताओंगा पहले मैं अक्षेश शिंदे का थोड़ा सा बैक्गराउंड बता दूँ आपको अक्षेश शिंदे एच ट्विंटी फॉर इयर्स बदलापुर का रहने वाला बदलापुर के स्कूल में दो बच्चियों का उसने सेक्शल असॉल किया या रेप किया ऐसे उसके उसके उपर इल्जाम लगा हुआ है दो छोटी बच्चिया स्कूल की प्री प्राइमरी स्कूल की बच्चिया यानि की ऐज मेरे कहा से तीन चार साल की होगी उनकी जब बच्यों को तीन या चार दिन बच्च肉 फील हुआ जब इन्जूरीज हुई तो उन्होंने अपने माबाप से शिकायत की माबाप ने स्कूल वालों से जा के शिकायत की इस बीच में मेडिकल टेस्ट भी करवाया बच्चों बच्चियों का माबाप ने जब चोटी सी बच्ची जब कंप्लेंट कर देगी प्राइवेट पार्ट में कुछ सकलीफ हो रही है तो माबाप डॉक्टर के बास ले गए डॉक्टर ने कन्फर्म भी किया कि ये बच्ची is sexually assaulted continuously for three to four days that's why she has developed some injuries in the private parts मझे बोलने में भी थोड़ा दुख है अच्छा नहीं लग रहा लेकिन बदा ना बढ़ेगा audience को exactly क्या हुआ था parents गए school के पास कि आपके school में इस तरह से हुआ है we want cctv footages but school की authorities principal and उसरे senior authorities ने मना कर दिया कि cctv footage हमारे पास नहीं है and parents का ये allegation है school authorities के उपर की school authorities ने cooperate नहीं किया नहीं police affair lodge कि हालांक it was duty of the police अपना ये what we say principal and the school authorities to immediately lodge the police complaint because it was a serious matter but anyhow जब लोग सडकों पे उत्रे आपको देखा होगा आपने news channels में कि बदलापूर वाओ पूरा टोटली बंद वाली situation थी station पे roads पे public का जमा हो जाना इसके बाद police ने जब fire lodge की the matter was handed over to the special investigative team special investigative team से पता चला cctv footage बगरा देखा उन्होंने and on 17th August के आसपास the alleged culprit Mr. Akshay Shinde was arrested and he was put in police and judicial custody अपना तलूजा जेल में उसे रखा गया था तलूजा जेल में कुछ दिन गुजारने के बाद Akshay Shinde की जो second wife कहा जाता है उसने complaint lodge की बोई sir police station में Akshay Shinde के against में Akshay Shinde की जिसकी age 24 years है और कहा जाता है कि जो lady ने complaint की थी उसके against में वो second wife थी Akshay Shinde की यानि कि 24 साल की उमर में से दूसरी शादी भी कर ली उसकी wife का Akshay Shinde के उपर ये complaint था कि he used to have unnatural sex with her तो वो complaint की investigate करने के लिए बदलापर की complaint में lodge की थी उन्होंने वहाँ पे station में तो SIT की team तलूजा जेल से मंडे के दिन शाम को साड़े पाँच बजे आठ या दस पॉलीस वालों के साथ अक्षे Shinde को escort करके लेके जा रहे थे पॉलीस टेशन क्यूंकि कि उसकी second wife ने उसके against में complaint lodge की थी यहाँ पर थोड़ा सा मझे अटपटा लग रहा है अलांकि बहुत सारे opposition पार्टीज वाले भी इस बात को मान रहे हैं कि एंकाउंटर वस प्लांट उस पर मैं आगे थोड़ा सा आ जाओंगा उससे पूछताश करने के लिए तलूजा जेल से शाम को साड़े पाँच बजे आठ या दस पॉलीस वाले अक्षे शिंन्दे को पोलीस वैन में लेके जा रहे थे मुंब्रा बैपास हाईवेश पर जैसे पहुंचे अक्षे शिंदे नRE ने एक इंस्पाक्टर के होल्ट्र से पिस्टल चीन ली और उसने सब इंस्पेक्टर की उपर तीन गोलिया चलाई एक गोली सब इंस्पेक्टर के ठा मांग में गोली लग देई शायद हो सकता है वह वहीं पे उसकी डेथ हुई हो तो एन्यों ही वास अक्षे वास इमिजरली टेकन तो दे नियरस हॉस्पिटल कलवा की किसी हॉस्पिटल में ले गए वेर ही वास डिकलेड ब्रॉट डेड बॉड़ी को पहुंचाया गया जेजे हुस्पिटल में फॉर पोस्ट मॉटम अब ये जो संजे है कहा जाता है कि जिसने अक्षे शिंदे के उपर गुली चलाई संजे यानि की सीनियर पॉलिस इंस्पेक्टर ये कहा जाता है कि वो किसी टाइम पे प्रदीप शर्मा के साथ एस अन असिस्टन इंस्पेक्टर काम किया करता था प्रदीप शर्मा जो एंकाउंटर स्पेशलिस्ट माना जाता था अब देखिए ये ओपोजिशन वाले कहां से कहां पता नहीं हिस्टरी निकाल देते हैं और टू प्लस टू जोड़के कुछ अलगी स्टोरी बता देते हैं मीडिया को तो मेरी भी जो यूस्ट तू वर्क अंडर निस्टर प्रदीप शर्मा थे एंकाउंटर स्पेशलिस्ट अब कॉंग्रेज वालों का या फिर दूसरे ऑपोजिशन पार्टी वालों का ये आपस में जोड़ना है कि ये एंकाउंटर वास प्लान्ट ताकि ये जो रेपिस्ट है उसको जाता है कि जो अक्षर शिंदे की मां है अलका शिंदे उसने भी कहा है कि ये एंकाउंटर वास प्लान्ट मेरे बेटे ने रेप किया नहीं है मेरे बेटे ने सेक्शुल असॉल नहीं किया है उसका तो ये भी कहना है कि जो अक्षर शिंदे यानि की मेरा बेटा अलका ऐसा अलका शिंदे यानि कि अक्षे शिंदे की मा का कहना है हर मा तो कभी यह मानेगी नहीं कि उसका बेटा रेप किया है या उसने कुछ गलत काम किया पर उसकी मान एक और स्टेटमेंट दिया है कि यह जो कुछ भी हुआ है वो प्लांड मर्डर है पॉलिस ने जानमुच के म फिल्मी स्टाइल में अलका शिंदे यानि कि इसकी मां का ये भी कहना है कि अगर मेरे बेटे ने कुछ गलत काम किया भी है तो इसको फांसी लगा देते इसको जेल में डाल देते लेकिन वो टोटल लीगल प्रोसीजर के साफ से चलता तो अच्छा था खैरानिया अब ब्लेम गेम तो स्टार्ट होई गया है अपोजिशन वालों को ऐसे बीजेपी वालों का कहना है रूलिंग पार्टी में अभी शेफ सेना है और पीजेपी है मारास्टर की अब एक दूसरे को बर इल्जाम लगा रहे हैं वो सफाई दे रहे हैं वो इल्जाम ल होता है इसके लिए एक गंदा और साइको करेक्टर ही होगा कोई ना कोई तो ख्यार है निया जो कुछ हुआ अब काफी लोग तो मिठाइया बाट रहे हैं कि एक रेपिस्ट की डेथ हो गई इमिजेले इंसाफ मिल गया ये सब चीजें होती रहती हैं इसकी तुलना भी जो तुलना की जा रही है इसके पीछे भी गूगिल की स्टोरी है अब मैटर हाज बीन रेफर्ट तो सी आइडी और सी बिया तो इन्वेस्टिगेट कि ये जैन्यूली एंकाउंटर था या प्लान मर्डर था क्या था अब ये सी बिया और सी आइडी की जांच परताल करेग दो चार हफते दो चार महीने हो सकते दो चार साल भी लग जाएं केस ठंडा हो जाएका लोग भूल जाएंगे नया कुछ होगा मेमरी इस वेरी शॉट तो खेर दोस्तों सोचा आपके साथ ये शेयर कर लूँ पता नहीं क्यों ये मेंटलिटी ऐसी है ये साइकलोजी कुछ लोग ये ऐसी है आजकली कुछ ज्यादा हो रहा है या फिर सोशल अवेर्नेस ज्यादा हो गई है कि रेप एंड मर्डर ज्यादा हो रहे हैं कभी किसी लड़की को मासुम लड़की को काटके मारके टुकडे टुकडे करके फ्रिज में रखा जाता है बहुत से कैसे सुनने म में आते हैं जो कुछ भी हो रहा बहुत घलत हो रहा है एक तरफ से तो हम इंडिया काफी डवलप कर रहे हैं लेकिन कभी कभी ऐसे लगता है कि कुछ कदम हम पीछे भी जा रहे हैं रानिया दोस्तों सोचा आप से शेर कर लूं थैंक्स पॉर लिसनिंग टू में एंड बी क जग्त झाल कि भी जाँ झाल maggंड़ा बी जा हैँ कि म ineffective रहे हैं रहे हैं उड़ हो रहे हैं कि मुछ झाल कर दो रहे हैं कि मुछ बहे हैं कर दो यहाँ नाम ह secondo प्ट एक वहाँड़ा है कर दो प्राव व्याओ сам पी जब तो हो तो हुओ ढाल